Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम tsunami के बारे में कुछ पढ़ेंगे। tsunami एक मेजर नेचुरल डिजास्टर, इसे हम डिस्कस करने वाले हैं। पिछले वीडियो में जो नेचुरल डिजास्टर हमने डिस्कस किया था वो था अर्थक्वेक। अब अर्थक्वेक के बाद में tsunami, और एक और स्टेटमेंट जिसके साथ स्टार्ट करते हैं वो क्या है? Earthquake and tsunami are like brother and sister, दोनों भाई बहन की तरह है। अब ऐसा क्यों लिखा है वो समझाओ सर। देखो समझना ये कैसे दोनों भाई बहन की तरह है। जैसे भाई बहन कैसे जुड़े होते हैं इमोशनली, वैसे ही ये जियोग्राफिकली जुड़े हुए हैं। इस चीज को मैं आपको समझाता हूं। सिंपल सी चीज है, ज्यादा विजुअलाइज करने की जरूरत नहीं है। जैसे ये क्या है, ये अगर ओशियन बेड है, ठीक है, ये ओशियन बेड है, ये ओशियन है आपका, यहां पे ये तो जमीन है ना। अब इस जमीन पे अगर क्या होता है, टेक्टोनिक मूवमेंट होता है, यहां से सिस्मिक वेव्स डेवलप हो गया, अर्थक्वेक आया, अर्थक्वेक आया, यहां पे झटका फील होगा, ठीक है, ये एपिसेंटर होगा अर्थक्वेक का, तो यहां से ट्रिमर्स निकलेंगी, ठीक है, ये वाइब्रेशंस उठी, ये वाइब्रेशंस उठी, ये वाइब्रेशंस उठी, और पानी है ना, ये पानी है, तो पानी में क्या होगा कि इस सरफेस पे वाइब्रेशन उठी तो वर्टिकल वेव्स ऐसी उठ जाएंगी, ठीक है। तो अब क्या देख रहे हो आप, ये जो वर्टिकल वेव उठी तो ये tsunami का बच्चा है। tsunami का बच्चा है मतलब क्या है कि tsunami यहां से ओरिजिनेट हो गई है, ठीक। ये अर्थक्वेक के कारण एपिसेंटर के ऊपर यहां सीधे अगर आप वर्टिकली देखोगे तो ये जो एरिया है सर्फ, मतलब वाटर लेवल जो रहेगा यहाँ का वो ऊपर उठेगा, यहाँ पे वेव्स ऊंची उठेगी, ठीक। और यही tsunami यहाँ आके कोस्टल एरिया पे वेव का रूप लेगी बड़ी सी, और वो क्या करेगी, अगर आप यहाँ खड़े हो तो आपको दबा देगी पूरी तरह से, ठीक है। तो ये tsunami की पूरी कहानी है जिसे हम क्या करने वाले हैं, जिसे हम इस वीडियो में स्पेसिफिकली पढ़ने वाले हैं। और जो मैंने आपको बताया कि earthquake and tsunami both are connected with each other, तो इस तरह से दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, ध्यान रहेगा ये, ठीक। tsunami को अगर जैसे समझे तो earthquake and volcanic eruption that cause the sea floor to move abruptly. जो सी फ्लोर होती बताया मैंने आपको, ऊपर पानी है ये पूरा सी फ्लोर जो है तो it moves abruptly. अगर इसमें मूवमेंट हुआ, इसमें मूवमेंट हुआ तो ऊपर यहां जो पानी है पानी में भी उछाल आएगा, ठीक है। तो वही हुआ, earthquake and volcanic eruption that causes the sea floor to move abruptly resulting in the sudden displacement of ocean water. अब जिसके चलते क्या होगा, ये सी फ्लोर में मूवमेंट, पानी में आपको एक उछाल देखने को मिलेगा। अब वो क्या होने लगेगा, ओशियन जो है तो ओशियंस के अंदर मूवमेंट होगी, displacement of ocean water in the form of high vertical waves. तो वर्टिकल वेव्स वहां पे ऊंची उठने लगेगी। यहां सी फ्लोर है अगर ये, तो यहां एपिसेंटर है, तो यहां जो पानी के ऊपर वेव्स हैं तो वो वेव्स वर्टिकली ऊपर उठने लगेगी, ठीक है। Vertical waves are called tsunami. Tsunami harbour waves भी कहा जाता है, क्यों? क्योंकि हार्बर जो होता है, पोर्ट जो होता है, वहां जाके अपना विकराल रूप दिखाती है, ठीक है। इन्हें ही सिस्मिक सी वेव्स भी कहा जाता है, ठीक है। ये जो tsunami है इसकी डेफिनेशन, जिसे हम बचपन में टुसनामी भी कहा कर, करते थे, ठीक है। तो टुसनामी जो गलत है, टी साइलेंट है जिसमें tsunami, ठीक है। तो tsunami के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। डेफिनेशन क्लियर हो गई ना। तो सी फ्लोर पे अब्रप्ट मूवमेंट के चलते ओशियन वाटर जो है वो क्या होता है, वर्टिकल वेव्स में कन्वर्ट हो जाता है और वही जो वेव्स रहती है उन्हें आप tsunami वेव्स भी कहते हैं, सिस्मिक सी वेव्स भी कहते हैं और हार्बर वेव्स भी कहते हैं। Is that clear? Harbour waves क्यों कहते हैं समझा दिया ना मैंने। हार्बर वेव्स मतलब वो समुद्र के किनारे पे जाके जहां पे हार्बर बना हुआ है, जहां पे पोर्ट बना हुआ है, वहां अपना विकराल रूप दिखाने वाली है। अभी बताऊंगा आगे कैसे। और सिस्मिक सी वेव्स मतलब वो सिस्मिक एक्टिविटी के कारण जो अर्थक्वेक की सिस्मिक वेव्स निकली है तो वो सी में जब आ गई तो सिस्मिक सी वेव्स हो गई। ठीक है, अब देखो क्या है, how can a vertical wave become such a huge devastating tsunami. अब सिंपल सी चीज है, यहां डेफिनेशन क्या बोल रही है कि ये तो it is a form of vertical wave. ठीक है, कैसी वर्टिकल वेव? तो आप देख रहे हैं जैसे ये सी फ्लोर है, ठीक है, ये सी फ्लोर, ये ओशियन है, तो मैंने बताया आपको एपिसेंटर है, तो यहां पे क्या होगा, यहां का पानी ऐसा वर्टिकली अपलिफ्ट हो जाएगा ऊपर, लेकिन ये वेव जो है यहां पे अपलिफ्ट हुआ तो यहीं के यहीं गिर के यहीं के यहीं बैठ जाना चाहिए था पानी, मतलब ऐसा होता है ना, पानी उछला और वहीं के वहीं पानी सेटल हो जाना चाहिए। अगर मान लो फॉर एग्जाम्पल, हाँ एक एक्सपेरिमेंट करना आप लोग क्या कि आप एक प्लास्टिक का कुछ भी जैसे बकेट वकेट जिसका नीचे से जो बेस रहता है वो बेस थोड़ा लूज हो तो उसमें नीचे ऐसा मारेंगे तो आप देखोगे ट्रिमर्स आते हैं, और ट्रिमर्स आने के बाद मतलब वो आपका अर्थक्वेक है, अर्थक्वेक दिया आपने तो ट्रिमर्स आएंगे, ट्रिमर्स आके वो पानी वहां पे उछलेगा, वहीं बैठ जाएगा। लेकिन यह समुद्र में तो बड़ी सी वेव जो उठती है एक, वो वेव क्या कर लेती है, एक बहुत बड़ी हार्बर वेव tsunami का रूप ले लेती है। ऐसा क्यों हो जाता है, सोचा है कभी? चलो ठीक है, उसे भी हम सिंप्लीफाई करते हैं। ऐसा इसलिए होता है, देखो क्या हो रहा है, दी इनिशियल डिस्टर्बेंस, ठीक है, दी इनिशियल डिस्टर्बेंस के आगे आप लिख लो after, after the initial disturbance, after the initial disturbance मतलब क्या है कि जो शुरुआत में सिस्मिक एक्टिविटीज हुई, ठीक है, जो अर्थक्वेक के नीचे जो मतलब अर्थक्वेक आया सी फ्लोर के, सी फ्लोर पे, तो उससे क्या होता है, जो इनिशियल डिस्टर्बेंस स्टार्ट हुआ है तो a series of after waves are created. समझना इस चीज को कि ये ओशियन सरफेस था, यहां पे एक वेव उठी थी इनिशियल डिस्टर्बेंस के कारण, लेकिन वो वेव्स उठ के मतलब राइज एंड फॉल नहीं हुआ वहां पे, वहां पे कंटिन्यूस चेन बन गई है, ठीक है, और राइज एंड फॉल के चलते क्या होता है कि आफ्टर वेव्स डेवलप होती है। आगे ना समझ में, after the initial disturbance a series of after waves are created in water, in water that oscillate between high crest and low trough. तो वो क्या होती रहती है, अब ये जो वेव्स डेवलप हुई है तो ये high crest low trough, high crest low trough, इनके बीच में ऑसिलेट करती रहेगी, आगे पीछे आगे पीछे इस तरह से ऑसिलेट करती रहेगी, ये ध्यान रहेगा, ठीक है। तो अब ये हाई क्रस्ट और लो ट्रफ के बीच में ऑसिलेट करती रहेगी in order to restore the water level, water level को रिस्टोर करने के लिए। और इसी कारण से क्या होता है, जो वेव्स आप देख रहे हो कि वर्टिकल वेव्स बनी थी वो बड़ा सा रूप क्यों ले लेती है, वो मैं अब आपको समझाने वाला हूं। ये अगर स्टेटमेंट में कंफ्यूज हो रहे हो दो मिनट में क्लियर हो जाएगा, यहां पे समझना, ठीक है। ये देखो ये tsunami इस तरह से आती है, तो अब आप सोच सकते हो कि कितना ज्यादा डिस्ट्रक्शन करेगी इतना सारा पानी जब आएगा। दो, ठीक है, ये कोई रियल इमेज नहीं है, लेकिन ये थोड़ा सा आपको जो बोलते हैं ना डिवास्टेटिंग फेस दिखाने के लिए मैंने ये जीआईएफ लगाया कि पानी जो है पूरा समुद्र का जब बाहर आने की कोशिश करेगा कोस्टल एरियाज पे तो कितना सब कुछ लेके डूब जाएगा।
और मेन प्रॉब्लम क्या है कि सी वेव्स बहुत ऊंची उठती है, बहुत ज्यादा उठती है ऊपर, ठीक। अब देखो मैं आपको वो हाई क्रस्ट लो क्रस्ट चीजें समझाऊंगा, दो मिनट के लिए पहले ये और समझ लो कि tsunami जो रहती है तो उसका डीप ओशियंस में अलग इंपैक्ट होता है और शैलो ओशियन में अलग इंपैक्ट होता है। डीप और शैलो क्या हो गया यहाँ पे, तो समझना इस चीज को कि आप अगर देखोगे, ठीक है, अब थोड़ा सा आप ड्राइंग का पेपर बनाते हैं, ये कोस्टल एरिया है, ठीक है, यहाँ पे आप खड़े हो, ये चश्मा लगाया आपने, ये आप हो, ठीक, ये आपकी एक हट भी है छोटी सी, ये सारी चीजें हो गई है। अब जैसे यहाँ अगर आप समुद्र को देखोगे, ठीक है, ये समुद्र है, हाँ ये समुद्र है, तो अब आप इस चीज को समझते जाना, हाँ, कि अब समुद्र में अगर आप क्या बात करते हो, सी फ्लोर की बात करते हो, तो ऐसे पानी घटता जाएगा, बढ़ता जाएगा, ठीक है, यहाँ पानी ज्यादा, ये जमीन है, ये सी फ्लोर है और ये कोस्टल एरिया है, ठीक है। तो अब क्या होता है, जैसे अगर हम विजुअलाइज करें इस चीज को, मैंने आपको क्या बताया कि वो हाई क्रस्ट और लो ट्रफ के बीच में वर्टिकल वेव जो है तो वो आफ्टर वेव्स क्रिएट करती है, ठीक है। और tsunami अभी जैसे अगर आप यहां ध्यान दोगे तो यहां मैंने क्या बताया कि हम tsunami को in deep oceans and shallow water दोनों के कंटेक्स्ट में देखने की कोशिश करेंगे। और स्टेटमेंट क्या लिखा है, the impact of tsunami is less over the ocean and more near the coast where they cause large scale devastation. अब ये मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, ये स्टेटमेंट समझ में आया ना कि ये क्या कह रहे हैं, tsunami का जो इंपैक्ट है तो ओशियन में यहां कम होता है इंपैक्ट, कोस्ट पे इंपैक्ट ज्यादा होता है। ऐसा क्यों होता है सर, वो मैं आपको समझाऊंगा, ठीक है। तो the impact of tsunami is less over ocean and more near the coast where they cause large scale devastation, बहुत ज्यादा डिवास्टेशन होता है। अब try to understand the concept with wavelength and wave height. अब वेवलेंथ वेव हाइट का कंसेप्ट थोड़ा सा फिजिक्स सारी चीजें लगाते हैं हम इसमें। यहां मान लो ये एपिसेंटर था, ठीक है, इस एपिसेंटर से क्या हुआ, ट्रिमर्स ओरिजिनेट हुए, होने दो। अब ट्रिमर्स ओरिजिनेट हो गए तो उससे क्या होगा, सिस्मिक वेव्स ऊपर आएगी, सिस्मिक वेव्स ऊपर आई, यहां पे एक वर्टिकल वेव क्रिएट हो गई है, ठीक है, एक वर्टिकल वेव क्रिएट हो गई, यहां पे अपलिफ्टमेंट हो गया, यहां डिस्टर्बेंसेस, डिस्टर्बेंसेस डेवलप हुए वाटर में। एंड आफ्टर this disturbances, ठीक है, two factors are acting on it. क्या, एक तो वेव लेंथ जो है, अब ये जो पानी उठा है ना तो ये अपने वाटर लेवल को रिस्टोर करने की कोशिश करेगा, ऐसा तो नहीं मतलब ऊपर गया वहीं के वहीं गिर जाएगा नीचे। अब ये पानी जैसे नीचे की तरफ यहां आया, तो यहां जब नीचे की तरफ आया पानी, तो ओशियन का जो एक नॉर्मल ये लेवल है, ठीक है, तो अगर आप, आप सर क्या देखोगे यहाँ पे वाटर लेवल देखोगे ओशियन का, तो ये नॉर्मल वाटर लेवल है, ठीक। लेकिन अब ये जो इतना क्रस्ट ऊपर बना है, एक हाई क्रस्ट जो बना है, ये हाई क्रस्ट क्या करेगा, नीचे भी जाएगा ताकि वो नॉर्मल पोजीशन पे आ जाए अपनी, ताकि वो अपनी नॉर्मल पोजीशन पे आएगा। तो अब ये ये पानी जो उठा है तो ये नीचे की तरफ गया, ठीक है, ये पानी नीचे की तरफ गया और अब नीचे की तरफ गया है तो अब क्या होता है कि एक वेलोसिटी मिल गई उससे, किससे, विंड से। हवाएं भी चल रही है ना, तो हवाएं क्या कर रही है उस पानी को और नीचे की तरफ, जैसे इधर ये हवाएं विंड काम कर रही है उस पर, तो नीचे की तरफ जब हवा गई है, पानी विंड उसके ऊपर काम कर रही है। अब ये विंड की वेलोसिटी मिलने के कारण क्या होता है, जो यहाँ पे क्या कह सकते हो, एक ट्रफ बना था, लो ट्रफ बना था जो, ठीक है, तो ये जो लो ट्रफ बना था ये ऊपर की तरफ वापस उठेगा, ठीक है, ये वापस उठा। अब क्या हो रहा है, इधर से विंड काम कर रही है, तो विंड क्या कर रही है, एक तरह से फ्यूलिंग कर रही है उस वेव्स को। तो ये जो एक वर्टिकल वेव उठी थी वो क्या करने लगी इस तरह से, हाई क्रस्ट लो ट्रफ। अभी आप क्या देख रहे हो, लेकिन डीप वाटर्स में जहां पानी गहरा है तो वहां पे वेवलेंथ ज्यादा है, समझ रहे हो इस चीज को? वेवलेंथ ज्यादा है, ये वेवलेंथ देखो, ये वेवलेंथ कितनी ज्यादा है, क्यों? क्योंकि उसको इतना पानी मिल रहा है, गहरा पानी, ये नीचे तक जाने का उसको पानी मिल रहा है, तो वेवलेंथ ज्यादा बना रही है वो। लेकिन अब क्या होगा, जैसे डीप वाटर में तो उतना पता नहीं चल रहा है, इसी कारण से आप जैसे देखोगे जो समुद्र में जहाज चल रहे होते हैं ना, तो वो क्या होता है कि वो जो जहाज है, जैसे अगर हम यहां से इसको थोड़ा सा और मॉडिफाई करके देखने की कोशिश करें तो ये ओशियन वाटर था, यहां पे एक वेव उठी तो वो ये से बड़ी बड़ी क्या कर रही है, वेवलेंथ ज्यादा होती है, तो वेवलेंथ ज्यादा होने के कारण क्या होता है, हाइट बहुत ज्यादा नहीं है, वेव की हाइट नहीं होती है, वेव लेंथ बहुत ज्यादा होती है, ठीक है। तो हाई क्रस्ट और लो ट्रफ बनते जाएंगे, लेकिन वेव की बहुत ज्यादा हाइट नहीं है। तो यहां जैसे आपकी नाव भी चल रही है ना एक छोटी सी, तो उसको क्या होगा, उसको फील नहीं होगा नीचे उतनी उस हाइट की वेव पे, मान लो कि एक मीटर की भी अगर, तो एक मीटर की अगर वेव है तो उसके ऊपर से आपका शिप, बड़ा सा जहाज है तो वो निकल सकता है, छोटी सी नाव भी निकल जाएगी, चिंता मत करना। तो वहां पे फील नहीं होता है डीप ओशियंस में, क्यों? क्योंकि डीप ओशियंस में जैसे आप देख रहे हो तो इसको नीचे मिल, जाने के लिए पानी मिल रहा है बहुत ज्यादा। ये जो वेव कह सकते हैं इस तरह से क्रस्ट और ट्रफ बना रही है ना, तो उस वेव को नीचे की तरफ डुबकी लगाने के लिए, डुबकी क्यों लगा रही है, और वो विंड के कारण, तो उसको नीचे क्या मिल जाता है, स्पेस मिल जाता है डीप वाटर्स में। लेकिन अब जैसे जैसे शैलो वाटर की तरफ बढ़ते जाएगा तो अब शैलो वाटर की तरफ क्या होगा, देखो इशू, शैलो वाटर की तरफ उसे नीचे पानी कम मिल रहा है, क्वांटिटी कम मिल रही है, तो यहां पे क्या होने वाला है, यहां पे जो वेव लेंथ है ना, ठीक है, यहां पे ये जो वेव लेंथ है, वेव लेंथ क्या हो जाएगी, कम होते जाएगी। वेव लेंथ कम क्यों हो जाएगी, क्योंकि नीचे अब उसको जगह नहीं मिल रही है नीचे से पानी उठाने के लिए, तो वो वेव लेंथ कम होते जाएगी, ठीक है, वेव लेंथ कम होते जाएगी। और ऊपर की तरफ आप वेव देखोगे तो वेव्स ज्यादा क्रिएट होगी, ऊपर की तरफ वेव्स जो है तो उसकी हाइट ज्यादा होगी। अब ये आपको समझ में आया कि क्या हो रहा है, वेव लेंथ डिक्रीज होते जा रही है, वेवलेंथ डिक्रीज होते जा रही है, कहां पे, कोस्टल एरिया के पास में। अब जब वेवलेंथ डिक्रीज होगी तो उसका सीधा रिलेशन किसके साथ हो रहा है, वेव हाइट के साथ में, कि वेव्स जो थी, जो यहां पे ट्रिमर्स के कारण जो छोटी वेव उठी थी, वो जब ट्रैवल करते चलेगी तो ट्रैवल करते साथ में अपने साथ पानी ले रही है। हाँ, ये पॉइंट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और अब जब वो ट्रैवल कर रही है आगे की तरफ छोटी सी वेव, तो वो अपने साथ पानी भी बढ़ा रही है ना, विंड वेलोसिटी दे रहा है तो वो वेलोसिटी के साथ साथ में और पानी, चलो सकी इस तरह से कि चलो सकी घूमने चले, तो वो बहुत सारा अपने साथ पानी लेके जा रही है। अब ये बहुत सारा जब पानी लेके जाएगी वो, तो उसका आप कह सकते हो उसका जो रूप है वो विकराल हो गया, बहुत बड़ा हो गया, ठीक है, बहुत बड़ा हो गया, बहुत सारा क्वांटिटी में पानी है, और वो बहुत सारा क्वांटिटी में पानी जब कोस्टल एरिया पे आएगा उसको उतनी वेवलेंथ नहीं मिलेगी, तो वो वेव हाइट लेगा, और वेव हाइट जो है तो अब ये समुद्र के एकदम पास आ गया, यहाँ पानी खत्म हो गया, तो अब क्या होने वाला है, अब दिखती बात है कि पानी नीचे ही गिरेगा यहाँ कोस्टल एरिया पे। एक और जैसे मैं इंडिकेशन बताऊं आपको कि जब tsunami आने वाली रहती है ना, तो नॉर्मल जैसे सी वाटर ये है, तो tsunami आने से पहले ये सी वाटर पहले तो पीछे की तरफ जाएगा बहुत तेजी से। अब बोलोगे कि पीछे की तरफ पानी क्यों जाएगा, तो ये जो वेव आ रही है, ठीक है, ये वेव इतनी बड़ी है, जैसे ये इतनी बड़ी होगी, तो अब ये इतनी बड़ी होगी तो पीछे से पानी लाइए, आगे का पानी भी खींच लेगी ना ये वेव, तो पहले पानी पीछे रिट्रीट करता है tsunami आने से पहले, tsunami आने से पहले पानी पीछे रिट्रीट करता है। क्यों? क्योंकि ये वेव जब इतनी ऊपर उठेगी तो ये आगे का पानी भी पीछे की तरफ खींचेगी। ये ये पानी पीछे की तरफ जब खींचा गया, उसके बाद में वेव ने, ये वेव ने बहुत बड़ा रूप ले लिया और फिर ये वेव सीधे जंप लगाएगी कोस्टल रीजन पे, तो आपकी हट और आप और आप मैं और हम सब बह के चले जाएंगे।
ये tsunami का पूरा फिनोमिना होता है जो मैंने आपको समझाया। देखो हमने क्या किया, उसके बहुत ज्यादा टेक्निकल एस्पेक्ट में नहीं गए, वेव लेंथ और वेव हाइट ये ऐसी दो शब्द है जो हर इंसान को समझ में आते हैं, ठीक है। तो हमने उसको देखा कि एक्चुअली ऑन ग्राउंड मैकेनिज्म क्या है, कैसे काम करती है वो। यहां तक आपको चीजें क्लियर हो गई ना, तो अब सारी चीजें क्लियर हो जाएगी। ये, ये ध्यान आया ना कि क्या, क्या होती है, उसकी डेफिनेशन देख ली हमने। और जो छोटी सी वेव बनती है जिसकी वेव हाइट ज्यादा नहीं रहती, जिसको शायद एक जहाज आराम से दबा सकता है, लेकिन वो wind velocity, wave length, wave height वाला जो कंसेप्ट है, हाई क्रस्ट और लो ट्रफ के चलते क्या होती है, एक बड़ा सा विकराल रूप ले लेती है। और वो विकराल रूप लेते हुए क्या होता है कि वो tsunami डीप ओशियंस में कुछ और रहती है, और जब वो शैलो वाटर्स में पहुंचती है, कोस्टल रीजन के पास पहुंचती है, जब कुछ और हो जाती है, ठीक है, जब कुछ और हो जाती है तो उसका इंपैक्ट जो रहता है वो ओशियंस में क्या होता है, is less over oceans and more near the coast where the where it cause a large scale devastation. पूरा एक्सप्लेन कर दिया। अब लार्ज स्केल डेवास्टेशन क्या होता है, तो अब जब वो कोस्टल रीजन पे आएगी तो मैंने बताया आप खड़े थे, आपकी हट थी, तो वो सब कुछ क्या हो जाएगा, पानी के नीचे दब जाएगा ना, डूब जाएगा पानी के नीचे। पानी क्या करेगा, फोर्स से आएगी जो tsunami वेव्स आने वाली है, ये पूरा पानी अंदर लेके आ जाएगी, ठीक है। और जिसके चलते क्या है कि तय है डिस्ट्रक्शन होना है, डिवास्टेशन होना है बहुत ज्यादा। यह आया समझ में पूरा सब कुछ। अब आगे देखो तो ये tsunami वेव्स आखिर होती कितनी बड़ी है, 15 मीटर तक ऊंची हो सकती है। 15 मीटर समझ रहे हो आप, कुछ पंद्रह मीटर अगर कैसे कहें, 15 मीटर में तो आपको बहुत ज्यादा, पांच मंजिला अगर इमारत है तो पांच मंजिला इमारत जो है, ठीक है, पांच मंजिला इमारत जो होती है, तो अब वो पांच मंजिला इमारत उतनी, इतना ऊंचा पानी अगर आ रहा है तो सोच लो वो पानी जब पूरा नीचे गिरेगा वो कितने एरिया पे फिर क्या होने वाला है, फ्लैट होने वाला है, कितने एरिया को कवर करने वाला है। कोस्टल रीजन तो पूरा एक तरह से क्या हो जाना है, डिस्ट्रॉय हो ही जाना है। तो this height can be up to 15 metre और मोर, ठीक है, which causes large scale destruction along the shore. तो along the shore coastal area पे बहुत ज्यादा डिस्ट्रक्शन होगा। एक शब्द स्टार्टिंग में आया था कि वॉल्केनिक इरप्शन के कारण भी, तो अब वही कहानी पीछे पूरी लगने वाली है कि अगर ये मान लो आ, जैसे ये क्या है, ये ओशियन वाटर है, ये सी फ्लोर है, यहाँ पे एक वॉल्केनो है, वो वॉल्केनिक इरप्शन होगा तो इतनी जगह वॉल्केनो का लावा खा जाएगा, तो अब ये यहाँ पे फिर क्या होगा, फिर एक, एक तरह से एक छोटी सी क्रस्ट उठेगी, एक वेव उठेगी और वो पूरा एक मोमेंटम ले लेगी, ठीक है। तो वॉल्केनिक इरप्शन के कारण भी tsunami आ जाती है, इस चीज का भी ध्यान रखना आप, ध्यान रहेगा। कभी-कभी स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग जो विंड्स चलती हैं तो वो स्ट्रॉन्ग विंड्स भी क्या करती है, tsunami को, जैसे मोमेंट बनते चले जाता है ना, एक मोमेंटम में आने के बाद में वो स्ट्रॉन्ग विंड्स भी tsunami को जन्म दे देती है, ठीक है। Tsunami are frequently observed along the Pacific ring of fire. Pacific ring of fire कहाँ है सर, ये समझो जरा। पैसिफिक रिंग ऑफ फायर ये रहा, अगर आप देखोगे तो ये साउथ अमेरिका है, ठीक है, ये नॉर्थ अमेरिका है, इधर आप देखोगे तो ये यहाँ पे जापान वगैरह हो गया, ये ऑस्ट्रेलिया हो गया। अब ये जो पूरा रीजन है, ठीक है, ये जो पूरा रीजन है इसको अपन नीचे से ऐसे मिला देते हैं तो अब ये एक रिंग बन गया, एक सर्कल बन गया, इसे रिंग ऑफ फायर कहा जाता है। रिंग ऑफ फायर क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये पूरे रीजन में बहुत सारे वॉल्केनोज हैं, वॉल्केनोज है और ये प्लेट है अलग-अलग प्लेट्स की, ठीक है, मतलब अलग-अलग टेक्टोनिक प्लेट्स की बॉर्डरिंग एरियाज है ये। अब अलग-अलग जैसे इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट की ये बॉर्डरिंग एरिया हो गई है, ठीक है, यूरेशियन प्लेट का भी बॉर्डरिंग एरिया। तो अब ये जो अलग-अलग प्लेट्स है ना, ये प्लेट्स क्या कर रही हैं, आप अगर समझोगे इस चीज को तो जॉइंट होने के कारण यहाँ पे वॉल्केनो भी इरप्ट होते हैं बहुत ज्यादा, क्योंकि यहाँ पे मैग्मा को बाहर निकलने के लिए रास्ता मिल जाएगा, लावा बन के बाहर निकल के आ सकता है वो। यहाँ पे ही अर्थक्वेक आते हैं। तो ये जो पूरा ओशियन है, इस ओशियन में दिखती बात है कि natural disasters, earthquakes, volcanic eruption, tsunami, सब कुछ आना तय है, यहाँ पे ज्यादा आएंगे और, ठीक है। तो उसी सेंस में यहाँ पे लिखा गया है क्या कि tsunami are frequently observed along the Pacific ring of fire. Pacific ring of fire के आजू बाजू tsunami को कॉमनली ऑब्जर्व किया जाता है। Tsunami after reaching the coast, अब ये चीज भी समझ लो। तो ये tsunami का आपने इंपैक्ट देख लिया, tsunami कहाँ आ रही है, कैसे आ रही है, वो भी बता दिया मैंने आपको, ठीक है। तो यहाँ पे देखो एक चीज और भी समझ लेना है क्या कि ये जो बताया जा रहा है आपको कि डिस्ट्रक्शन कहाँ पे करती है, बहुत ज्यादा शोर्स पे करती है। शोर्स मतलब क्या होता है, किनारों पे। तो tsunami को आपने देख लिया हार्बर वेव भी, वेव भी कहा जाता है, ठीक है, सिस्मिक सी वेव भी कहा जाता है, और tsunami को यह भी कहा जाता है शैलो वाटर वेव कहा जाता है, क्योंकि कोस्टल एरिया पे जो शैलो वाटर होता है तो शैलो वाटर पीछे जाता है पूरा और वेव बन के फिर आता है झटके से, तो शैलो वाटर वेव भी कहा जाता है। Therefore tsunami is also known as shallow water waves. वो डिस्ट्रक्शन शोर्स पे, कोस्टल एरिया पे बहुत ज्यादा करती है जहां पे वाटर शैलो रहता है, ये ध्यान रहेगा। फिर क्या है, tsunamis are frequently observed along the Pacific ring of fire. Pacific ring of fire भी मैंने आपको बता दिया है। अब अगर बात करें tsunami आफ्टर रीचिंग कोस्ट, तो कोस्ट पे पहुंचने के बाद में डिस्ट्रक्शन ज्यादा होता है उसका। क्यों? क्योंकि समुद्र में वो जो वेव्स बन रही है तो वो किसी के ऊपर नहीं जा रही है, लेकिन कोस्ट में क्या हो रहा है कि कोस्टल एरिया जहां पे पानी नहीं रहता तो पानी वहां जा रहा है, स्पीड के साथ जा रहा है, तो वहां का इंफ्रास्ट्रक्चर, वहां के लोग, वहां की इकोनॉमी, हर चीज पर उसका इंपैक्ट बहुत ज्यादा होने वाला है, ठीक है। And it caused huge destruction on port cities and coastal towns. अब मान लो कोई पोर्ट सिटी है, देखो पोर्ट सिटीज का डेवलप होना भी जरूरी है। आप हार्बर बनाओगे, ठीक है, आप मतलब एक तरह से क्या होता है सी पोर्ट बनेंगे तभी वहां से ट्रेड होगा, सारी चीजें होगा। अब जब tsunami वेव्स आएगी तो सी पोर्ट ही सबसे ज्यादा क्या होने वाला है, खतरे में रहने वाला है। तो सी पोर्ट्स पे, कोस्टल टाउन्स पे, कोस्टल टाउन जैसे मुंबई हो गया। अब आज क्या होता है, मैंने आपको पिछले वीडियोस में भी बताया था कि आपने कंस्ट्रक्शन बहुत कर लिया, क्या आपने मरीन ड्राइव वगैरह सब कुछ बड़ी बड़ी फ्लैट्स बना दी, बिल्डिंग्स बना दी है। अगर कल को वहां tsunami आती तो सबसे पहले थर्ड फ्लोर फोर्थ फ्लोर वाले के घर में सीधे जाके टकराएगा पानी, ठीक है। तो मतलब वही मैं समझाना चाह रहा हूं कि कोस्टल एरिया पे बहुत ज्यादा डिस्ट्रक्शन होता है। वाई एंड how, तो सिंपल सी चीज है कि जो वेव्स आएंगी तो कोस्टल एरिया पे पहले टकराने वाली है। अब ये चीज एक्सप्लेन करने वाली थी, मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया कि वहां पे ऐसा क्यों होने वाला है, ये क्लियर हुआ, ठीक है। तो अब जैसे अगर आगे देखें हम, हाँ अगर आगे देखें तो आप ये देख सकते हो कि कितना ज्यादा डिस्ट्रक्शन हुआ है, सब कुछ क्या है टूट फूट जाता है कोस्टल एरिया पे। और उसके बाद में जो आफ्टर इफेक्ट्स हैं उसके तो आफ्टर इफेक्ट्स क्या है कि आप यहाँ पे वाटर बॉर्न डिजीजेस ये सारी चीजें होना भी तय है। तो ये tsunami आने की कहानी बता दी मैंने। अब आ गई है tsunami, उसको रोक नहीं सकते हो ना, आपको ऐसा है क्या कि छाती तान के खड़ा हो जाएगा सीधे, क्या आने दो tsunami वेव्स को। आप नेचर है, नेचर से बड़ा और कुछ नहीं होता है, नेचर से मजबूत कुछ नहीं होता है। हवा, पानी, आपने सुना होगा ना, आग, इन चीजों पे किसी का कंट्रोल नहीं होता है। तो उस सेंस में क्या है, हम ये कर सकते हैं कि इसके इंपैक्ट को कम किया जा सकता है। इस कारण से जो tsunami के बाद में जो डिस्ट्रक्शन होने वाला है उस डिस्ट्रक्शन को कम किया जा सकता है। तो मिटिगेट कैसे करोगे, मिटिगेशन क्या हो सकता है, मिटिगेशन ऑफ tsunami. तो the mitigation of hazards created by tsunami is difficult, बहुत डिफिकल्ट है कि आप कैसे रोकोगे tsunami को, या फिर उसके उसके बाद में जो डिवास्टेशन होने वाला है उसको कैसे रोकोगे आप, क्यों नहीं रोक पाओगे ये भी कहा है ना, जैसे यहाँ पे लिखा है कि डिफिकल्ट है, क्यों डिफिकल्ट है वो भी मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि it is beyond the capacity of individual और government to mitigate the damage. जो वेव्स का पानी आने वाला है उस पानी को आप कैसे रोकोगे, ठीक है, it is beyond the capacity. ये हो सकता है जैसे आप क्या करो, जैसे सुनो आपकी बुक में जो चीजें दी है मैं आपको उससे एक्स्ट्रा भी बताते चलूंगा तो आप समझते चलना। ये हो सकता है क्या कि एक तरह से आप बाउंड्री वॉल्स बना दो बहुत ज्यादा कोस्टल एरियाज पे, कोस्टल एरियाज पे, लेकिन वो फिर वही इकोनॉमिकल नहीं है। और उसके बाद में ऐसा तो आपको बोला नहीं है किसी ने कि बस इतनी ही हाइट की वेव्स आने वाली है, वेव्स की हाइट ज्यादा भी हो सकती है। तो उस तरह से क्या है कि उसका मिटिगेशन जो है वो क्या है, थोड़ा डिफिकल्ट है, ठीक है, क्योंकि वो जिस इंटेंसिटी के साथ में आती है ना, वो इंटेंसिटी बहुत ज्यादा है, उस इंटेंसिटी को आप कैचअप नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे वही बताया गया, it is beyond the capacity of individual state government to mitigate the damage. क्यों? क्योंकि ये समझा दे रहा हूं, उसका मिटिगेशन इसलिए पॉसिबल नहीं क्योंकि वो जिस इंटेंसिटी के साथ में आ रहा है पानी, जिस पोटेंशियल के साथ में आता है वो वो बहुत ज्यादा होता है। तो therefore efforts are made at international level to deal with the hazards और hazards related to tsunami. ये चीज समझना। अब जब क्या हो रहा है, आपने देख लिया कि tsunami, हाँ एक चीज और समझो, इंटरनेशनल लेवल पे एफर्ट्स लगाने की जरूरत क्यों पड़ी मैं बताता हूं। क्योंकि जैसे आप देखेंगे कि अगर यहां पे कोई अर्थक्वेक आया, ठीक है, तो वो क्या होगा, वो अर्थक्वेक क्या करने वाला है, ऑस्ट्रेलिया में भी हिट करेगा, मतलब अर्थक्वेक के बाद में जो वेव्स उठेगी वो वेव्स साउथ अमेरिका में भी हिट करेगी, ठीक है, अगर दोनों डायरेक्शन में जा रही है तो। तो इस तरह से क्या है, और बीच में जो छोटे छोटे दूसरे आइलैंड्स हैं हो सकता है वो पूरे डूब जाए, एक तरह से इधर से पानी ने झटका मारा उस तरफ निकाल दिया। तो इस सेंस में क्या हुआ, इस सेंस में इंटरनेशनली इस पे कॉपरेशन की बहुत ज्यादा जरूरत है। क्यों? क्योंकि आप देख रहे हो तो इंटरनेशनल लेवल पे अलग अलग पार्ट को अलग अलग तरह से हिट करने वाली tsunami. 2004 में क्या हुआ था, tsunami जो इंडियन ओशन में डेवलप हुई तो उसने सिर्फ इंडिया को डिस्टर्ब नहीं किया, इंडिया, श्रीलंका, ठीक है, अंडमान निकोबार जो हमारे खुद के आइलैंड हैं, बांग्लादेश, म्यांमार, सब ने क्या किया, उस चीज को नेगेटिवली फील किया, ठीक है, नेगेटिवली उस चीज का नेगेटिव साइड देखा। इंडोनेशिया की जैसे जो बाढ़ आई थी तो उसमें कितना ज्यादा डिस्ट्रक्शन हुआ था, ठीक है। आपकी बुक में आ, जो पार्ट वन है उसमें आप पढ़ोगे और इसके बारे में और डिटेल्स में। तो उस सेंस में क्या होता है, therefore efforts are made at international level to deal with the hazards related to tsunami, ठीक है। एग्जांपल जैसे आप देखोगे तो इंडिया में क्या होता है, जब 2004 में tsunami आई थी दिसंबर में, तो उस tsunami के बाद में क्या हुआ, हमने देखा कि कितना ज्यादा नुकसान हुआ, लाखों लोगों की जानें गई, लाखों लोगों की जान गई। जब हमें समझ में आया कि नहीं यार इसका कुछ करना पड़ेगा, ठीक है, तो हमने क्या किया, इंटरनेशनली कोऑर्डिनेट कोऑर्डिनेशन बना रहे हैं, हम लोगों से मदद ले सकें, ठीक है, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा सके, हमें कुछ रिलीफ पैकेजेस मिल सकें। तो इसके चलते India has volunteer Volunteer to join the international tsunami warning system. International tsunami warning system मतलब क्या कि इंटरनेशनली ओशियंस को ऑब्जर्व किया जाता है कि कहां कितनी वेव्स बन रही है, कौन सी वेव्स पोटेंशियली tsunami में कन्वर्ट हो सकती है, और उसे इंटरनेशनल लेवल पे देखा जाता है। ठीक है, तो उस इंटरनेशनल tsunami वार्निंग सिस्टम को हमने ज्वाइन करने का तय किया आफ्टर दिसंबर 2004 tsunami डिजास्टर। अब विजुअल्स देखना कभी उसके, तो अब ये पूरा जो एरिया है तो कभी यहाँ पे रोड रहा होगा तो वो पूरा क्या हो गया, डूब गया पानी। और एक चीज और भी है कि पानी ऐसा भी नहीं है कि एक बार आने के बाद में वापस रिट्रीट कर जाएगा, वो फिर क्या होता है, अनइवननेस होती है ना लैंड में, तो ऐसे समझ लो जैसे कोस्टल एरिया है तो यहाँ कोस्टल एरिया ऊंचा था, इसके बाद में यहाँ नीचा था, और इधर कोस्टल एरिया जो है समुद्र है, तो अब जो पानी है तो एक बार इस ये छोटे से इस एलिवेशन को क्रॉस करके इधर आ गया ना, तो पानी फिर इधर ही रहने वाला है, नमकीन पानी जो है। और तो वो जो समुद्र वाला पानी है वो किसी काम का भी नहीं रहेगा, जमीन में जाएगा तो वहां की जमीन खराब कर देगा। मतलब बहुत सारे इश्यूज जुड़े हुए उसके साथ में। ये tsunami वेव्स के चलते पानी इधर जंप लगा के तो आ गया, लेकिन ये जो एलिवेशन है तो अब एलिवेशन वापस उसे रिट्रीट नहीं करने देगा, और ये पानी पूरा यहाँ पे वाटर बोर्न डिजीजेस पैदा करेगा। ठीक है, ये पानी जो यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या होने वाला है कि सॉइल सलाइन हो जाएगी, क्रॉप्स खराब हो जाएगी, तरह तरह की दिक्कतें आने वाली है, लोगों के घर में पानी घुस जाएगा, वो एक बड़ा इशू है। ठीक है, ये हो गया सारा सब कुछ। इसी के साथ हमारा tsunami वाला जो टॉपिक है ये कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम क्या पढ़ेंगे, इसी तरह से अगला डिजास्टर ट्रॉपिकल साइक्लोन जो है उसे डिस्कस करेंगे, समझेंगे कि वो कैसे काम करता है, उसके क्या इंपैक्ट होते हैं। ये सारी चीजें हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। आशा करता हूं यहां तक चीजें समझ में आई हैं। किसी प्रकार का डाउट है feel free to ask in comment section. Magnet Brains पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक सब कुछ सिस्टमेटिक वे में इसी तरह से वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में Available है, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, अपना सिलेबस घर बैठे कंप्लीट कर सकते हैं। आपको क्या करना है, अपने जूनियर्स और सीनियर्स को magnet brains के बारे में बताना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.